भीषण गर्मी और चिलचिलाती धूप के बीच उत्तर पश्चिमी भारत के राज्यों में मौसम बदलने वाला है। मौसम विभाग की माने तो आज यानी 24 मई से 26 मई के बीच उत्तर भारत के राज्यों में बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। एक ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ के असर से मौसम में ये बदलाव देखने को मिलेगा। वहीं पूर्वी और उत्तर पूर्वी भारत के राज्यों में बारिश की गतिविधियाँ बढ़ गई हैं। मौसम विभाग की माने तो देश की राजधानी नई दिल्ली में आज न्यूनतम तापमान 27 डिग्री और अधिकतम तापमान उनतालीस डिग्री दर्ज किया जा सकता है। वहीं नई दिल्ली में गरज के साथ बारिश की गतिविधियाँ भी देखने को मिल सकती हैं। मौसम विभाग की माने तो 27 मई तक दिल्ली एनसीआर के इलाकों में बारिश की गतिविधियाँ जारी रहेगी। तापमान में भी कमी दर्ज की जाएगी। बता दें, IMD के अनुसार उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में आज न्यूनतम तापमान 23 डिग्री और अधिकतम तापमान 40 डिग्री दर्ज किया जाएगा। वहीं लखनऊ में आज गरज के साथ एक या दो बार बारिश भी देखने को मिलेगी। मौसम विभाग की माने तो लखनऊ में 28 मई तक बारिश की गतिविधियाँ जारी रहेगी। गाजियाबाद की बात करें तो यहाँ भी आज बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। वहीं आज यहाँ न्यूनतम तापमान 24 डिग्री और अधिकतम तापमान उनतालीस डिग्री दर्ज किया जा सकता है। इसी के साथ गाजियाबाद में तेज हवाएँ भी चल सकती हैं। IMD के अनुसार बिहार में भी मौसम में बदलाव देखा जाएगा। बिहार में आज से अगले तीन दिनों तक बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। IMD की माने तो पंजाब और हरियाणा में भी बारिश का सिलसिला जारी रहेगा। मौसम में इस बदलाव के चलते तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी, जिससे लोगों को गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग की माने तो आज पश्चिमी बंगाल, पूर्वी उत्तर भारत और केरल के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक या दो स्थानों पर भारी बारिश देखने को मिल सकती है। वहीं आपको बता दें, मुजफ्फराबाद, लद्दाख और जम्मू कश्मीर में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी देखने को मिलेगी। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में भी कुछ स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। इसी के साथ तमिलनाडु, कर्नाटक, तेलंगाना, दक्षिण छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, उत्तरी बिहार और उत्तर बिहार, ओडिशा और गंगीय पश्चिम बंगाल में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।